नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel career point YouTube channel पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लेकर आए हैं विज्ञान के टॉप हंड्रेड क्वेश्चन जो आपके आने वाले सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक लगाइएगा क्योंकि आज की इस वीडियो में जो क्वेश्चन हम लेकर आए हैं वो आपके आने वाले सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं और पीडीएफ भी आपको नीचे लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन में, तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिएगा, पीडीएफ भी अवेलेबल रहेगा। और अगर आप लोग यहाँ पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें और इस वीडियो को बगैर स्किप के पूरा लास्ट तक लगाइएगा। अगर वीडियो को अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर लगाएं। तो चलिएगा दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं, देखते हैं आज की इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन। तो दोस्तों आज सीरीज का पहला क्वेश्चन आपके लिए, सर्वाधिक इस्तेमाल में आने वाली विरंजक अभिकर्मक क्या है? सर्वाधिक इस्तेमाल में आने वाली विरंजक अभिकर्मक क्या है बताएंगे आप लोग। तो क्या होता है? क्लोरीन। सबसे अधिक इस्तेमाल में आने वाला विरंजक अभिकर्मक क्या है? क्लोरीन होता है। ऑप्शन बी आपका क्लोरीन यहाँ पर राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट देखिए, क्लोरीन की परमाणु संख्या क्या होती है? क्लोरीन की परमाणु संख्या क्या होती है? तो दोस्तों क्लोरीन की परमाणु संख्या सेवनटीन होती है, सत्रह होती है। ऑप्शन डी आपका सेवनटीन यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है, तरल अवस्था में पाई जाने वाली अधातु कौन सी है? तरल अवस्था में पाई जाने वाली अधातु कौन सी है? तो दोस्तों राइट आंसर होगा यहाँ पर option A bromine. Option A आपका ब्रोमीन सही होगा। द्रव अधातु की बात हो रही है दोस्तों, द्रव धातु अगर आपसे पूछ लिया जाए कि द्रव अवस्था में पाई जाने वाली धातु कौन सी होती है, तो दोस्तों पारा होती है, जिसका रासायनिक प्रतीक एच जी होते हैं। ब्रोमीन का रासायनिक प्रतीक बी आर होता है, याद रखेंगे। नेक्स्ट देखिएगा अगला क्वेश्चन है, विद्युत बल्ब में प्रयुक्त गैस कौन सी होती है? विद्युत बल्ब में प्रयुक्त गैस कौन सी होती है? दोस्तों इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और हो सके तो अपने सभी दोस्तों को शेयर करना है। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन डी अक्रिय गैस। विद्युत बल्ब में प्रयुक्त अक्रिय गैस जो है, अक्रिय गैस का प्रयोग होता है, याद रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, वायु में कौन सी नोबल गैस नहीं होती है? वायु में कौन सी नोबल गैस नहीं होती है? तो दोस्तों रेडोन, रेडोन जो एक नोबल गैस है ये वायुमंडल में नहीं होती है, वायु के अंदर नहीं होती है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। बाकी हीलियम, नियोन, आर्गन ये वायु में पाई जाने वाली नोबल गैस है, ये आप लोग याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा अर्धचालक है? बताएंगे आप लोग अर्धचालक निम्न में से कौन सा होते हैं? तो दोस्तों राइट आंसर होगा यहाँ पर option D germanium. Option D germanium आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा अगला क्वेश्चन है, शैंपेन और सोडा में बुलबुले होते हैं। शैंपेन और सोडा में बुलबुले किससे होते हैं? ऑप्शन ए आपका सही होगा यहाँ पर carbon dioxide C O two, carbon dioxide से शैंपेन और सोडा में बुलबुले होते हैं। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, एच टू एस ओ फोर का प्रयोग किस रूप में नहीं किया जा सकता? H two S O four sulphuric अम्ल का प्रयोग किस रूप में नहीं किया जा सकता दोस्तों? तो रोगाणुनाशी के रूप में एच टू एस ओ फोर का प्रयोग नहीं हो सकता है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है यहाँ पर। नेक्स्ट की जीवाणु की खोज किसने की? जीवाणु की खोज किसने की थी बताएंगे आप लोग। तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन डी लुवेन होक के द्वारा। याद रखना जीवाणु की खोज लुवेन होक के द्वारा की गई थी। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बताएंगे आप लोग, जिन पौधे पर बीज बनते हैं किंतु पुष्प नहीं लगते उनको क्या कहते हैं? जिन पौधों पर बीज बनते हैं किंतु पुष्प नहीं लगते उनको क्या कहते हैं? अनावर्त बीज कहते हैं। ऑप्शन बी आपका अनावर्त बीज यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, मानव की आंत में पाया जाने वाला जीवाणु है। मानव की आंत में पाया जाने वाला जीवाणु कौन सा होता है? तो कौन सा होता है? एशेरिचिया कोलाई होता है मानव की आंत में पाया जाने वाला जीवाणु। ऑप्शन बी आपका एशेरिचिया कोलाई यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, वर्गीकरण की आधारीय इकाई है। वर्गीकरण की आधारीय इकाई क्या होती है? क्या होती है? तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन सी स्पेसीज। वर्गीकरण की आधारीय इकाई स्पेसीज होती है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट की तपेदिक उत्पन्न करने वाला जीवाणु है। तपेदिक उत्पन्न करने वाला जीवाणु कौन सा होता है? तो दोस्तों कौन सा होता है? राइट आंसर यहाँ पर option B mycobacterium. Option B mycobacterium तपेदिक उत्पन्न करने वाला जीवाणु है। ऑप्शन बी आपका सही आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट की क्वेश्चन है दोस्तों, गोबर पर उगने वाले कवक क्या कहलाते हैं? गोबर पर उगने वाले कवक क्या कहलाते हैं? तो दोस्तों राइट आंसर होगा option D coprophilus. Option D coprophilus यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, अगर अगर किससे तैयार किया जाता है? अगर अगर किससे तैयार किया जाता है? किससे किया जाता है? शैवाल से। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर यहाँ पर अगर अगर शैवाल से तैयार किया जाता है, याद रखेंगे। नेक्स्ट है, डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किसने किया? डीएनए का संश्लेषण का प्रतिपादन किसने किया? तो दोस्तों डीएनए की फुल फॉर्म होती है डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड होती है, याद रखेंगे। और डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किया था कार्नबर्ग ने। ऑप्शन बी आपका कार्नबर्ग यहाँ पर राइट आंसर होगा, याद रखेंगे। नेक्स्ट है अगला क्वेश्चन, प्लवमान जीन के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? प्लवमान जीन के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन सी मैक्लिटोंक ने। नेक्स्ट देखिएगा, लाइक और शेयर जरूर करिएगा दोस्तों, लाइक और शेयर जरूर करें अपने सभी दोस्तों को, और जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। नेक्स्ट है आपके लिए फिलोसॉफिक जूलॉजी के लेखक कौन है? फिलोसॉफिक जूलॉजी के लेखक का नाम क्या है दोस्तों? क्या है? लेमार्क। याद रखेंगे क्या है? लेमार्क। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट की पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? तो दोस्तों किसने की थी? ए फ्लेमिंग की। ऑप्शन बी आपका ए फ्लेमिंग यहाँ पर राइट आंसर होगा, याद रखेंगे। नेक्स्ट है प्रतिरक्षण तकनीक का विकास किसने किया था? प्रतिरक्षण तकनीक का विकास किसके द्वारा किया गया? तो दोस्तों राइट आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन बी एडवर्ड जेनर। प्रतिरक्षण तकनीक का विकास एडवर्ड जेनर के द्वारा किया गया, याद रखेंगे। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर। नेक्स्ट है होम्योपैथी के संस्थापक कौन है? होम्योपैथी के संस्थापक कौन है? तो दोस्तों कौन है? हाइनेमैन। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए लैक्रामाइल ग्रंथियां स्रावित करती हैं। लैक्रामाइल ग्रंथियां स्रावित करती हैं। दोस्तों क्या स्रावित करती हैं? तो दोस्तों लैक्रामाइल ग्रंथियां जो होती हैं ये हमारी आंखों में होती हैं और ये आंसू का स्रावण करती हैं। ऑप्शन सी आपका आंसू यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए मोटापा निम्न में से किसकी अधिकता के कारण होता है? मोटापा निम्न में से किसकी अधिकता के कारण होता है? तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर वसा ऊतक की अधिकता के कारण। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए मास्ट कोशिकाएं किसमें पाई जाती हैं? मास्ट कोशिकाएं किसमें पाई जाती हैं? किसमें पाई जाती हैं? संयोजी ऊतक में मास्ट कोशिकाएं पाई जाती हैं। ऑप्शन ए आपका संयोजी ऊतक राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए दांत का शिखर किसका बना होता है? दांत का शिखर किसका बना होता है? तो दोस्तों किसका? एनामिल का बना होता है। ऑप्शन सी आपका एनामिल राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए जन्म के बाद मानव में किस ऊतक में कोई कोशिका विभाजन नहीं होता? जन्म के बाद मानव के किस ऊतक में कोई कोशिका विभाजन नहीं होता? तो दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन देखिएगा, राइट आंसर होगा तंत्रिका में। तंत्रिका ऊतक में कोई कोशिका विभाजन नहीं होता है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर। नेक्स्ट देखिएगा मनुष्य में द्विगुणित क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है? मनुष्य में क्रोमोसोम की संख्या वैसे तो दोस्तों 46 होती है, लेकिन यहाँ पे बात हो रही द्विगुणित की, तो दोस्तों 23 आएगा यहाँ पर ऑप्शन ए, यानी पेयर्स में। पेयर्स की बात कर रहे हैं तो दोस्तों पेयर्स में 23 होते हैं क्रोमोसोम, याद रखिएगा। ऑप्शन ए आपका शेयर का। नेक्स्ट देखिए जीन शब्द किसने बनाया था? बताएंगे आप लोग, जीन शब्द किसने बनाया था? किसने बनाया? डब्ल्यू एल जोहानसन ने। जीन शब्द डब्ल्यू एल जोहानसन ने बनाया। ऑप्शन बी आपका डब्ल्यू एल जोहानसन यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, जेनेटिक्स निम्नलिखित में से किसका अध्ययन है? जेनेटिक्स निम्नलिखित में से किसका अध्ययन है आप लोग बताएंगे, किसका है? अनुवांशिकता और विचरण का अध्ययन है जेनेटिक्स, याद रखेंगे। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट देखिएगा, तारा मछली निम्नलिखित में से किस संघ का प्राणी है? तारा मछली निम्नलिखित में से किस संघ का प्राणी है दोस्तों? किसका है? इकाइनोडर्मेटा संघ का। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर यहाँ पर इकाइनोडर्मेटा संघ आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट है, मच्छरों के नियंत्रण हेतु प्रयोग होने वाली कीटभक्षी मछली कौन सी है? तो कीटभक्षी मछली जो होती है कौन सी होती है? गैम्बूसिया। मच्छरों के नियंत्रण हेतु कीटभक्षी मछली का प्रयोग होता है गैम्बूसिया का। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए, मेंढक के हृदय में कितने कक्ष होते हैं? चैम्बर्स मेंढक के हृदय में कितने होते हैं? देखिए दोस्तों, मनुष्य के हृदय में चार कक्ष होते हैं, चार चैम्बर होते हैं मनुष्य के हृदय में। और मेंढक के हृदय की कक्ष की बात करें तो दोस्तों राइट आंसर होगा ऑप्शन बी थ्री यहाँ पर राइट आंसर होगा। मेंढक के हृदय में तीन कक्ष होते हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती हैं? मनुष्य की खोपड़ी में कुल कितनी अस्थियां होती है दोस्तों? कितनी? आठ। ऑप्शन ए एट आपका राइट आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट की ह्यूमरस अस्थि कहाँ पाई जाती है? आप लोग बताएंगे ह्यूमरस अस्थि कहाँ पर पाई जाती है? कहाँ पर होती है? ऊपरी भुजा में। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर यहाँ पर ह्यूमरस अस्थि ऊपरी भुजा में पाई जाती है। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, पाचन तंत्र का हिस्सा नहीं है, इनमें से कौन एक पाचन तंत्र का हिस्सा नहीं है? तो दोस्तों कौन नहीं है? देखिए राइट आंसर यहाँ पर कॉर्निया। कॉर्निया जो है ये पाचन तंत्र का हिस्सा नहीं है। यकृत, पित्ताशय, आंत, ये है पाचन तंत्र का हिस्सा। कॉर्निया जो है ये किसका है? ये आंख का हिस्सा होता है, याद रखिएगा। तो ऑप्शन सी आपका कॉर्निया यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट की दुग्ध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम कौन सा होता है? दुग्ध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम कौन सा होता है? कौन सा? रेनिन एंजाइम होता है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए, लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? लार में पाया जाने वाला एंजाइम कौन सा होता है? तो दोस्तों कौन सा होता है? राइट आंसर यहाँ पर टाइलिन एंजाइम लार में पाया जाता है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए, पचे हुए भोजन में मौजूद विषैले पदार्थ का कौन सा अंग चूषण करता है? पचे हुए भोजन में मौजूद विषैले पदार्थ का कौन सा अंग चूषण करता है? तो राइट आंसर यहाँ पर कौन सा? यकृत। बिल्कुल दोस्तों यकृत। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट देखिएगा, सेरिब्रम का संबंध किससे है? सेरिब्रम का संबंध किसके साथ है? तो राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन सी मस्तिष्क से। याद रखना सेरिब्रम का संबंध मस्तिष्क से, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए, मानव के शरीर की सर्वाधिक शक्तिशाली पेशी कौन सी है? मानव के शरीर की सर्वाधिक शक्तिशाली पेशी कौन सी है? कौन सी है? जबड़ा। ऑप्शन सी आपका जबड़ा यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, कैप्सूल का आवरण किसका बना होता है? कैप्सूल का आवरण किसका बना होता है दोस्तों? राइट आंसर यहाँ पर स्टार्च का। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर। दोस्तों अपना एक लाइक और एक शेयर इस वीडियो को जरूर दीजिएगा, अपने सभी साथियों के साथ शेयर जरूर करना है और जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना है। नेक्स्ट देखिएगा, शहद का प्रमुख घटक क्या होते हैं? क्या होते हैं शहद का प्रमुख घटक? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी फ्रक्टोज। शहद का प्रमुख घटक फ्रक्टोज होता है, याद रखेंगे। ऑप्शन डी राइट आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट है, सोयाबीन में प्रोटीन का प्रतिशत कितना होता है? सोयाबीन में प्रोटीन की मात्रा कितने प्रतिशत होती है दोस्तों? राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन ए 42% आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर। नेक्स्ट देखिएगा, किसमें प्रोटीन नहीं पाया जाता है? किसमें प्रोटीन नहीं पाया जाता है? किसमें नहीं होता है? देखिए मांस, दूध और दाल, इन सभी में प्रोटीन होता है, लेकिन चावल के अंदर प्रोटीन नहीं होता। तो ऑप्शन सी आपका चावल यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, शाकाहारी अधिकतम प्रोटीन किससे प्राप्त करते हैं? जो शाकाहारी भोजन करते हैं वो प्रोटीन किससे प्राप्त करते हैं? तो दोस्तों दालों से प्राप्त करते हैं। ऑप्शन बी आपका दालों यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन एक विटामिन ए का प्रचुरतम स्रोत है? विटामिन ए, दोस्तों विटामिन ए हमारे शरीर में यकृत में संचित रहता है। याद रखना किसमें? यकृत में संचित होता है। और विटामिन ए का प्रचुरतम स्रोत जो है वो क्या है? आम। वैसे तो दोस्तों अगर बात करें तो दोस्तों विटामिन ए का प्रचुर सबसे जो अच्छा स्रोत है वो क्या होता है? गाजर होता है, याद रखिएगा। लेकिन यहाँ पर गाजर नहीं दिया गया तो यहाँ पर क्या आएगा? आम। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित विटामिनों से कौन सा शरीर में भंडारित नहीं होता है? कौन सा विटामिन जो शरीर में भंडारित नहीं होता है? तो दोस्तों देखिए कौन सा नहीं होता है? तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर vitamin D, vitamin A, vitamin C, vitamin E, ये हमारे शरीर में भंडारित होते हैं, लेकिन विटामिन डी हमारे शरीर में भंडारित नहीं होता है। ऑप्शन सी आपका विटामिन डी यहाँ पर राइट आंसर होगा, याद रखेंगे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा खाद्य स्रोत लोहे का सर्वोत्तम स्रोत है? आयरन, लोहे का सर्वोत्तम स्रोत क्या है दोस्तों इनमें से? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन ए सेब, एप्पल। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट देखिएगा, कैल्शियम की आवश्यकता निम्नलिखित में से किस लिए है?
कैल्शियम की आवश्यकता निम्नलिखित में से किसके लिए होती है? तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर देखिएगा, मांसपेशियों का कार्य करने, खून जमने, हड्डियों के विकास, सभी के लिए, इन सभी के लिए क्या कैल्शियम की आवश्यकता होती है। तो ऑप्शन डी आपका उपयुक्त सभी यहाँ पर राइट आंसर होगा। याद रखिए, केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन डी मैसूर में। कहाँ पर है? मैसूर में याद रखेंगे। नायर जनजाति का संबंध निम्नलिखित में से किस राज्य से? नायर जनजाति का संबंध निम्नलिखित में से किस राज्य से है? तो दोस्तों राइट आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन ए केरल राज्य से। ऑप्शन ए केरल राज्य आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए, इलेक्ट्रॉनिक नगर के नाम से किस शहर को जाना जाता है? इलेक्ट्रॉनिक नगर के नाम से किस शहर को जाना जाता है? तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन सी बेंगलुरु शहर को इलेक्ट्रॉनिक नगर के नाम से जाना जाता है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्व का पेरिस किस शहर को कहा जाता है? पूर्व का पेरिस किस शहर को कहा जाता है? किसको कहा जाता है? जयपुर को। ऑप्शन ए आपका सही होगा, जयपुर को पूर्व का पेरिस भी कहा जाता है, याद रखेंगे। और इसको पिंक सिटी के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पर्यावरण के घटक के अंतर्गत आता है? पर्यावरण के घटक के अंतर्गत आता है। देखिए दोस्तों कौन? जैविक घटक, जैविक घटक, अजैविक घटक, ऊर्जा घटक, सभी के सभी क्या है? पर्यावरण के घटक है। तो दोस्तों ऑप्शन डी उपयुक्त सभी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन पर्यावरण के अजैविक घटक के अंतर्गत आता है? पर्यावरण का अजैविक घटक देखिए कौन है दोस्तों? ताप। ऑप्शन डी ताप आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया? किसने किया? तो दोस्तों अर्नेस्ट हेकल ने किया। ऑप्शन ए आपका अर्नेस्ट हेकल यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, निम्न में से किसने सबसे पहले पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग किया था? सबसे पहले पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग किसने किया? किसने किया? तो दोस्तों एजी टांसले ने। ऑप्शन बी आपका एजी टांसले यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, पारिस्थितिकी तंत्र के उस घटक का जो अपना भोजन स्वयं उत्पादित करते हैं उसे क्या कहते हैं? जो अपना भोजन स्वयं उत्पादित करते हैं उसको क्या कहते हैं? तो दोस्तों क्या कहते हैं? उत्पादक वर्ग कहते हैं। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर। नेक्स्ट देखिएगा, पर्यावरण के अध्ययन के संदर्भ में सीईआर किसको संदर्भित करता है? सीईआर किसको संदर्भित करता है दोस्तों? ऑप्शन ए आपका सही पर certified emission reduction, option A आपका सही आंसर होगा पर। नेक्स्ट देखिएगा दोस्तों, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो सबसे पहले आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर करेंगे अपने सभी दोस्तों के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, वैसे जीव जो मृत जीवों के अवशेषों से अपना जीवन यापन करते हैं, इनमें मुख्य रूप से जीवाणु, कवक आदि आते हैं, किस वर्ग के अंतर्गत रखे जाते हैं? तो दोस्तों देखिएगा राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी अपघटक के वर्ग के अंतर्गत। ऑप्शन बी अपघटक आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, वे प्रदूषक पदार्थ जो लंबे समय तक पर्यावरण में बने रहते हैं तथा सूक्ष्म जीवों द्वारा अपघटित नहीं होते, वो क्या कहलाते हैं? क्या कहलाते हैं दोस्तों? तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन सी आपका निम्नीकरणीय पदार्थ और अनिम्नीकरणीय पदार्थ कहलाते हैं, याद रखेंगे। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, निम्न में से कौन सा प्रदूषण का निम्नीकरणीय प्रकार है? प्रदूषण का निम्नीकरणीय प्रकार क्या है? क्या है दोस्तों? कपड़ा। ऑप्शन डी कपड़ा आपका राइट आंसर हो गया पर। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन सा वायु प्रदूषण का लक्षण है? वायु प्रदूषण का लक्षण है तो कौन सा है? श्वसन तंत्र की बीमारी, दमा, ब्रांकाइटिस, ये सभी क्या है? वायु प्रदूषण के लक्षण है। ऑप्शन डी आपका उपरोक्त यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, जल में किस प्रदूषण की उपस्थिति से मीना माता की बीमारी होती है? जल में किस प्रदूषण की उपस्थिति से मीना माता की बीमारी होती है? तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन सी पारा। पारा की उपस्थिति से मीना माता की बीमारी होती है, याद रखेंगे। नेक्स्ट देखिएगा, जल में कैडमियम की अधिकता से कौन सी बीमारी होती है? जल में कैडमियम की अधिकता से कौन सी बीमारी होती है? तो दोस्तों इटाई इटाई, कैडमियम की अधिकता से इटाई इटाई बीमारी होती है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो गया पर। नेक्स्ट देखिएगा, जल में किस प्रदूषक की उपस्थिति के कारण ब्लू बेबी सिंड्रोम नामक बीमारी होती है? किसकी उपस्थिति के कारण? तो दोस्तों नाइट्रेट। जल में नाइट्रेट की उपस्थिति के कारण ब्लू बेबी सिंड्रोम नामक बीमारी होती है, याद रखेंगे। ऑप्शन डी आपका नाइट्रेट यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, निम्न से कौन सा ई कचरा प्रदूषण का लक्षण है? कौन सा ई कचरा प्रदूषण का प्रभाव है? तो दोस्तों कौन सा है? जल का जहरीला होना, मृदा का बंजर होना और खाद्य श्रृंखला प्रभावित होना, सभी क्या है? ई कचरा प्रदूषण के प्रभाव है। ऑप्शन डी उपरोक्त सभी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, ओजोन दिवस कब मनाया जाता है?
ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? कब मनाया जाता है? तो दोस्तों 16 सितंबर को। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर यहाँ पर 16 सितंबर को हर साल ओजोन दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट देखिएगा, निम्न से कौन सा ध्वनि प्रदूषण का हानिकारक प्रभाव है? ध्वनि प्रदूषण का हानिकारक प्रभाव कौन सा है? देखिए दोस्तों, उच्च रक्तचाप, माइग्रेन, अनिद्रा सभी क्या है? ध्वनि प्रदूषण के हानिकारक प्रभाव हैं। तो ऑप्शन डी आपका उपरोक्त सभी यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, प्रदूषण के कारण से संपूर्ण वातावरण पर्यावरण का ताप बढ़ना क्या कहलाता है? ताप बढ़ना क्या कहलाता है दोस्तों? ग्लोबल वार्मिंग कहलाता है, याद रखेंगे। ऑप्शन ए ग्लोबल वार्मिंग आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की वृद्धि निम्न कारणों में से किसके कारण होती है? वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की वृद्धि निम्न कारणों में से किसके कारण होती है? तो दोस्तों राइट आंसर होगा देखिएगा, जीवाश्म ईंधनों के ज़्यादा इस्तेमाल से, वनों की कटाई और वाहनों की संख्या में वृद्धि। सभी क्या है? वायु में, वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड सी ओ टू की अधिकता के कारण है। तो ऑप्शन सी आपका एक, दो और तीन, तीनों आपके राइट आंसर होंगे यहाँ पर। नेक्स्ट देखिएगा, निम्न में से कौन सी गैस हरित गृह प्रभाव में सहायक है? कौन सी गैस हरित गृह प्रभाव में सहायक है? तो दोस्तों जलवाष्प, मीथेन, ओजोन सभी क्या हैं? हरित गृह प्रभाव में सहायक गैस हैं। तो ऑप्शन डी आपका सभी यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, अम्लीय वर्षा में जल का पीएच मान कितना होता है? बताएंगे आप लोग, अम्लीय वर्षा में जल का पीएच मान कितना होता है? कितना होता है? सात से कम होता है। अम्लीय वर्षा में जल का पीएच मान सात से कम होता है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट देखिएगा, निम्न में से किस गैस का योगदान अम्लीय वर्षा में, किस गैस का योगदान अम्लीय वर्षा में, किसका है दोस्तों? ऑप्शन ए आपका होगा यहाँ पर एस ओ टू तथा N O two. Option A आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, वायुमंडल की किस परत में ओजोन सतह पाई जाती है? ओजोन सतह दोस्तों ये सूर्य की पराबैंगनी किरणों को परावर्तित करती है। और दोस्तों याद रखिएगा इसके अंदर जो गैस पाई जाती है वो केवल और केवल ऑक्सीजन गैस पाई जाती है, ये आप लोग याद रखेंगे। तो वायुमंडल की किस परत में ओजोन सतह पाई जाती है? तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर समताप मंडल में, ऑप्शन सी समताप मंडल में ओजोन सतह पाई जाती है, ये आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट है ओजोन क्षरण होते हैं, ओजोन क्षरण किससे होता है बताएंगे आप लोग।
तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर ओजोन छिद्र का होना, ओजोन परत का पतला होना, ओजोन मोटाई का कम होना सभी क्या है? ओजोन क्षरण के कारण है। तो ऑप्शन डी आपका उपरोक्त यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, वायु की कौन सी सतह पृथ्वी पर पराबैंगनी किरणों को आने से रोकती है? वायु की कौन सी सतह जो पृथ्वी पर पराबैंगनी किरणों को आने से रोकती है? कौन सी सतह है? तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी ओजोन सतह। ओजोन सतह जो है वो पराबैंगनी किरणों को आने से रोकती है, याद रखेंगे ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहाँ पर है? विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहाँ पर है? तो दोस्तों ये कहाँ पर है? ये तिरुवनंतपुरम में। ऑप्शन ए आपका सिवा तिरुवनंतपुरम में। इसकी स्थापना कब की गई? तो दोस्तों उन्नीस में तिरुवनंतपुरम में विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर की स्थापना की गई 1963 में। नेक्स्ट देखिए, कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है? कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो दोस्तों माइकोलॉजी, ऑप्शन ए माइकोलॉजी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, सिक्कों का अध्ययन क्या कहलाता है? सिक्कों का अध्ययन क्या कहलाता है दोस्तों? चलिए देखिए न्यूमिस्मेटिक, ऑप्शन डी आपका न्यूमिस्मेटिक यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, सेलुलर और मोलिकुलर जीव विज्ञान केंद्र कहाँ पर स्थित है? सेलुलर और मोलिकुलर जीव विज्ञान केंद्र कहाँ पर है दोस्तों? कहाँ पर है? हैदराबाद में। ऑप्शन ए आपका हैदराबाद यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, centre for DNA fingerprint and diagnostic कहाँ पर अवस्थित है? Centre for DNA fingerprint and diagnostic कहाँ पर है? कहाँ पर है दोस्तों? हैदराबाद में। ऑप्शन डी हैदराबाद आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, आधुनिक वर्गीकरण का पिता किसे कहा जाता है? आधुनिक वर्गीकरण का पिता किसे कहा जाता है? किसे कहा जाता है? तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर लीनियस को। ऑप्शन डी आपका लीनियस यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, कोशिका का अध्ययन क्या कहलाता है? कोशिका का अध्ययन क्या कहलाता है? क्या कहलाता है? साइटोलॉजी कहलाता है। ऑप्शन सी साइटोलॉजी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया दोस्तों? किसने किया? स्लाइडन एवं स्वान ने किया। ऑप्शन बी स्लाइडन एवं स्वान आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन है, शैवालों का अध्ययन क्या कहलाते हैं? बताएंगे शैवालों का अध्ययन क्या कहलाते हैं? क्या कहते हैं? फाइकोलॉजी। ऑप्शन ए फाइकोलॉजी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, नेशनल केमिकल लेबोरेटरी कहाँ स्थित है? नेशनल केमिकल लेबोरेटरी कहाँ पर स्थित है? कहाँ पर है? पुणे में। ऑप्शन बी पुणे आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट की मलेरिया रिसर्च सेंटर कहाँ पर है? मलेरिया रिसर्च सेंटर कहाँ पर है? तो दोस्तों दिल्ली में। ऑप्शन बी दिल्ली आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे, अंगूरों का उत्पादन किससे संबंधित है? लाइक और शेयर जरूर करिएगा दोस्तों, लाइक और शेयर जरूर करें। अंगूरों का उत्पादन संबंधित है किससे? तो विटीकल्चर से। ऑप्शन डी विटीकल्चर आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेत्र रोग का चिकित्सक क्या कहलाता है? नेत्र रोग का चिकित्सक क्या कहलाता है? तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर option B ophthalmologist, option B आपका सही आंसर होगा यहाँ पर। नेक्स्ट है, वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर स्थित है? वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? तो कहाँ पर है? इज्जत नगर में। ऑप्शन सी इज्जत नगर आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस विज्ञान में पक्षियों से संबंधित अध्ययन किया जाता है? किस विज्ञान में पक्षियों से संबंधित अध्ययन किया जाता है? तो दोस्तों ऑर्निथोलॉजी में। ऑप्शन बी आपका ऑर्निथोलॉजी यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो दोस्तों कहाँ पर है? गांधीनगर में। ऑप्शन डी आपका सही होगा गांधीनगर। दोस्तों ये गांधीनगर जो ये गुजरात राज्य की राजधानी है, आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट देखिएगा, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो दोस्तों ये कहाँ पर है? करनाल में। करनाल दोस्तों ये हरियाणा राज्य में है, याद रखेंगे। और हरियाणा की जो राजधानी है वो क्या है? चंडीगढ़, जो कि पंजाब की राजधानी है। तो ऑप्शन ए आपका करनाल यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट, वायरस का अध्ययन क्या कहलाते हैं? वायरस का अध्ययन क्या कहलाते हैं? क्या कहलाते हैं? वायरोलॉजी। ऑप्शन ए वायरोलॉजी आपका राइट आंसर हो गया पर। नेक्स्ट की भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र B A R C Bhabha atomic research centre कहाँ पर है दोस्तों? कहाँ पर है? तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन ए ट्राम्बे में। याद रखना बी ए आर सी की फुल फॉर्म क्या होती है? Bhabha atomic research centre. Hindi में क्या होगा? भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र, जो कि कहाँ पर है? ट्राम्बे में। नेक्स्ट देखिएगा, नेशनल ब्रेन रिसर्च सेंटर कहाँ पर है? नेशनल ब्रेन रिसर्च सेंटर कहाँ पर है? कहाँ पर है दोस्तों? राइट आंसर यहाँ पर बिल्कुल बिल्कुल दोस्तों ऑप्शन बी गुड़गांव में। गुड़गांव का नया नाम क्या रखा गया? गुरुग्राम। याद रखना दोस्तों नया नाम क्या है? गुरुग्राम नाम है नया। और ये भी कहाँ पर है? हरियाणा राज्य में दोस्तों, याद रखना, ठीक है, कहाँ पर है? हरियाणा राज्य में। तो ऑप्शन बी आपका गुरुग्राम यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, जीवों में पाए जाने वाले रोगों का अध्ययन क्या कहलाते हैं? जीवों में पाए जाने वाले रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है दोस्तों? पैथोलॉजी। ऑप्शन ए पैथोलॉजी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, कीटों से संबंधित विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? कीटों से संबंधित विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? तो देखिए क्या कहलाती है, तो दोस्तों एंटोमोलॉजी। ऑप्शन ए एंटोमोलॉजी आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए, और आज का लास्ट क्वेश्चन, जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया? जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया? तो दोस्तों किसने? लैमार्क और ट्रेविलियनस ने। जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सबसे पहले लैमार्क एवं ट्रेविलियनस के द्वारा किया गया। तो ऑप्शन बी आपका सही आंसर का। तो दोस्तों ये सेशन आज का यहीं पे कंप्लीट होता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। और दोस्तों जो भी चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिए और कमेंट करके बताइएगा दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।